मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज संत गोरखनाथ का एक पद लेने जा रहे हैं। गोरखनाथ का जन्म कब हुआ, इतिहास के किस कालखंड में गोरखनाथ इस धरती पर विचरण करते रहे, इस पर बड़ा विवाद है। मगर एक बात निश्चित है कि अपने पदों में उन्होंने हज़रत मोहम्मद साहब का जिक्र किया है, तो निश्चय ही उनके बाद हुए होंगे। और कबीर साहब ने अपने पदों में गोरखनाथ का जिक्र किया है, तो निश्चित ही कबीर साहब के पहले रहे होंगे या कबीर साहब के समकालीन रहे होंगे। मुझे ऐसा लगता है कि संत गोरखनाथ का जन्म तेरह सौ पंचानवे ईस्वी के आसपास हुआ और पंद्रह सौ पंद्रह ईस्वी तक इस धरती पर विचरण करते रहे। गोरखनाथ के कहने का अंदाज़ रहस्यमय है, इनकी भाषा भी थोड़ी रहस्यमय है। साधुओं की भाषा है, सधुक्कड़ी भाषा है। संस्कृत, पाली, पंजाबी, भोजपुरी सबका मिश्रण है भाषा में। फिर भी बड़े गहरे संकेत दे रहे हैं साधना और समाधि के विषय में। कहते हैं, बसति न शून्यम शून्यम न बसति। किसी ने पूछा है गोरखनाथ से कि आपने तो संसार छोड़ दिया, क्या परमात्मा को खोजने के लिए हमें भी जंगल जाना होगा? अद्भुत घोषणा कर रहे हैं संत गोरखनाथ। कहते हैं कि नहीं, सत्य की खोज का संबंध घर से या जंगल से नहीं है। बसति न शून्यम, न तो वो बस्ती में मिलता है, संसार में मिलता है, आबादी में मिलता है, और न शून्यम, न तो तुमको जंगल जाकर के मिलता है, निर्जनता में जाकर मिलता है, शून्यता में जाकर के मिलता है। बसति न शून्यम, शून्यम न बसति। फिर एम्फसाइज कर रहे हैं इस बात को। वो निर्जनता में जाकर, जंगल में जाकर संसार छोड़ने से नहीं मिलता। लेकिन इसका अर्थ यह भी मत समझ लेना कि वो संसार में रहकर, बस्ती में रहकर, घर में रहकर के ही वो मिल जाएगा। जंगल या घर से परमात्मा का कोई संबंध नहीं है, जिसके लिए शंकराचार्य करीब करीब यही बात कह रहे हैं, अलग अंदाज से कह रहे हैं, योग रतोवा भोग रतोवा संग रतोवा संग विहीना। कोई योग करना चाहे और चाहे कि योग करके हम परमात्मा को पालें, आसन करे, प्राणायाम करे, प्रत्याहार करे, तो योग करके परमात्मा को पाले तो योग करने से भी परमात्मा नहीं मिलता। लेकिन तुरंत लोग सोचते हैं कि तब क्या भोग से परमात्मा मिलेगा, तंत्र से परमात्मा मिलेगा। शंकराचार्य कह रहे हैं कि नहीं, भोग करने से भी परमात्मा का कोई संबंध नहीं है। योग रतोवा भोग रतोवा संग रतोवा संग विहीना। क्या किसी के साथ रहकर, परिवार के साथ रहकर, आबादी में, बस्ती में क्या परमात्मा मिलेगा?
शंकराचार्य कहते हैं कि नहीं, आबादी में रहने से, गांव में रहने से, शहर में रहने से, नगर में रहने से भी परमात्मा का कोई संबंध नहीं है। और संग विहीन, अगर जंगल चले जाओ, एकांत चले जाओ, इससे भी परमात्मा के मिलने का कोई संबंध नहीं है। योग रतो वा, भोग रतो वा, संग रतो वा, संग विहीन, तो क्या चीज़ से संबंध है परमात्मा का? ब्रह्मणि रमते चित्तम यस्य नंदति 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 एव। ब्रह्म में जिसका चित्त रमण करता है, ब्रह्म को जानो। और ब्रह्म क्या है? ओम एति ब्रह्म, ऐसा उपनिषद का ऋषि कहता है। ओम ही ब्रह्म है। उस ब्रह्म को जानो और ब्रह्म में रमण करो, इससे परमात्मा मिलता है। कहते हैं संत गोरखनाथ, अगम अगोचर ऐसा। परमात्मा की प्रकृति को ठीक से जान लो। गम का अर्थ है जो नाशवान है, जो चला जा रहा है, संसरति इति संसारा, जो खिसकता चला जा रहा है, इसका नाम संसार है। लेकिन परमात्मा क्षणभंगुर नहीं है, परमात्मा चला नहीं जा रहा है, परमात्मा अगम है, शाश्वत है, स्थिर है, परिवर्तनशील नहीं है, अपरिवर्तनशील है और अगोचर है। इन इंद्रियों से तुम परमात्मा तक नहीं जा सकते, इन इंद्रियों से तुम परमात्मा की अनुभूति नहीं कर सकते। ये आंखें परमात्मा को नहीं देख सकती, ये कान परमात्मा को नहीं सुन सकते। इंद्रियों से परे भीतर की जो दिव्य इंद्रियां हैं, बस उससे तुम परमात्मा का अनुभव कर सकते हो, दिव्य दृष्टि से तुम परमात्मा को देख सकते हो। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, पवन नहीं पानी नहीं, नहीं धरनी आकाश। इन पंच तत्वों से परमात्मा निर्मित नहीं है। वो हवा से निर्मित नहीं है, वो पानी से निर्मित नहीं है, वो पृथ्वी से निर्मित नहीं है, वो आकाश से निर्मित नहीं है। तहाँ कबीरा संतजन साहिब पास खवास, वहाँ पर संतजन रहते हैं, वे अपने गोविंद के पास रहते हैं, जहाँ इन पंच तत्वों की कोई पहुँच नहीं है। जिसके लिए गुरु नानक देव जी कहते हैं, अगम अगोचर अलख अपारा चिंता करह हमारी। वो गोविंद मेरी चिंता करता है, वो गोविंद मेरी देख रेख करता है। वो गोविंद कैसा है? अगम है, शाश्वत है, नाशवान नहीं है, चलायमान नहीं है, अगोचर है, जहाँ इंद्रियां नहीं जा सकती, अलख है, इन आंखों से तुम उसे नहीं देख सकते, अपारा, उसका कोई आर पार नहीं है, वो असीम है। चिंता कर हमारी, वो मेरी चिंता करता है, वो मेरी देख रेख करता है। जल थल महियल भरपूर लीना, जलमंडल हो कि थलमंडल हो कि नभमंडल हो, सर्वत्र व्याप्त है, वो सर्वव्यापी है। जल थल महियल भरपूर लीना, घट घट ज्योत तुम्हारी, और सब घट में परमात्मा का आलोक छाया हुआ है। गोरखनाथ कहते हैं, गगन शिखर मही बालक बोले। वो परमात्मा कहाँ रहता है?
शिखर पर रहता है। किस शिखर में रहता है? तुम्हारे भीतर एक आकाश है, उस अंतर आकाश के शिखर पर इशारा है सहस्रार से, वहां पर किलकारियां मार रहा है, वहां कलरव कर रहा है, वहां से बोल रहा है, वहां से आवाज दे रहा है। गगन शिखर मही बालक बोले, वह गोविंद तुम्हारे भीतर के आकाश के शिखर से एक गूंज के रूप में, एक किलकारी के रूप में सदा बोले जा रहा है, जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, गगन मंडल के बीच में जहाँ सुहंगम डोर, सबद अनाहत होत है सुरति लगी तहमोर। उस भीतर के गगन मंडल में सदा ओंकार की गूंज चल रही है और वहाँ पर सुरति लगी तहमोर, वहाँ मेरा ध्यान लगा रहता है, वहाँ मेरी सुमिरन की डोर वहाँ से जुड़ी हुई रहती है। कहते हैं संत गोरखनाथ, ताका नाम धरहुगे कैसा, क्या नाम रखोगे उसका? राम कहो, कृष्ण कहो, सारे नाम तुम्हारे दिए हुए नाम हैं, जिसके लिए गुरु नानक देव जी कहते हैं एक ओंकार सत्य नाम। ओंकार सच्चा नाम है, ओंकार उसकी गूंज को कह सकते हो। बाकी सारे नाम जो मनुष्य ने दिए हैं वह नाम तो परमात्मा का सत्य नाम नहीं हो सकता। एक ओंकार सत्य नाम, ताका नाम धरहुगे कैसा, जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं कोटि नाम संसार में ताते मुक्ति न होए। करोड़ों नाम है इस संसार में, कोई अल्लाह कहता है, कोई खुदा कहता है, कोई राम कहता है, कोई कृष्ण कहता है, कोई विष्णु कहता है, कोई शिव कहता है, मगर याद रखो इन नामों को जपने से परमात्मा मिलने वाला नहीं है। उस परमात्मा को ओंकार स्वरूप जान लोगे जिस दिन, जिस दिन ओंकार स्वरूप में अनुभव कर लोगे, उस दिन परमात्मा से तुम्हारा मिलन हो पाता है। कोटि नाम संसार में ताते मुक्ति न होए, आदि नाम जो गुप्त जप बूझ है बिरला कोय। जो आदि नाम है, जिसके लिए गुरु नानक देव जी कहते हैं आद सच जुगादि सच है भी सच नानक होसी भी सच, वह आदि नाम ओंकार है। उस नाम से अगर परिचित हो जाओ, किसी संत से मिलो, उस आदि नाम के रहस्य को जान लो और उससे अगर जुड़ते हो तभी मुक्ति संभव है। कहते हैं संत गोरखनाथ, हंसिबा खेलिबा धरिबा ध्यानम। एक और बात किसी ने पूछा है कि क्या साधना बहुत गंभीर होकर किया जाना चाहिए? गोरखनाथ कहते हैं कि नहीं, गंभीर व्यक्ति को परमात्मा नहीं मिलता है। अद्भुत बात, संत गोरखनाथ के नाम से गोरख धंधा जुड़ा है कि परमात्मा को पाने के लिए उन्होंने बहुत सारे उपाय किए। ऐसा लगता है कि गोरखनाथ कोई गंभीर व्यक्ति रहे होंगे, लेकिन गोरखनाथ बड़े विनोदी स्वभाव के हैं। कहते हैं कि मैं ध्यान कैसे करूंगा? हंसूंगा, खेलूंगा और ध्यान करूंगा।
तो याद रखना, बाहर गंभीरता नहीं होनी है, बाहर उत्सव चलना चाहिए, भीतर सुमिरन चलना चाहिए, बाहर उत्सव चलना चाहिए। अगर जीवन की ऐसी शैली बना लो कि प्रसन्न चित्त रहो और भीतर उसका स्मरण करो, तभी जाकर परमात्मा में गति तुम्हारी होती है। बाहर की प्रसन्नता, बाहर की मुदिता, बाहर का विनोद, एक हास्य तुम्हारे जीवन में होना चाहिए, एक पुलक तुम्हारे जीवन में होना चाहिए, एक सरलता तुम्हारे जीवन में होनी चाहिए, तभी साधना में तुम्हारी गति होती है। इसलिए ठीक कहते हैं, हंसिबा खेलिबा धरिबा ध्यानम। इसको आज की भाषा में एक नए अंदाज में सुनो। तुम हंसो कि गौतम बुद्ध हंसे, तुम नाचो कि मीरा नाचे, तुम गाओ कि गाए नानक, कान्हा की वंशी फिर बाजे, हो राम नाम के सभी रिंद, आओ ऐसा हम रचे हिंद, अथ रामम शरणम गच्छामि, भज ओशो शरणम गच्छामि। कहते हैं संत गोरखनाथ, अहनिशि कथिबा ब्रह्म ज्ञानम। जीवन के तुम्हारे केंद्र में ब्रह्म हो जाना चाहिए। ब्रह्म की याद, ब्रह्म की चर्चा, कहीं फूल खिले कि चांद उगे, तुम्हें ब्रह्म की याद आनी चाहिए। तुम चांद को भी देखो, चांद के बारे में भी चर्चा करो तो ब्रह्म को ले आओ। ब्रह्म ने, परमात्मा ने, गोविंद ने कितना सुंदर चांद उगाया है, कितना सुंदर फूल खिलाया है, जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, निज सुख सुमिरन नाम है। तुम्हारा सुख सुमिरन में है, इस बात को ठीक से समझ लो। दूजा दुख अपार, गोविंद के सुमिरन के सिवा तुम चेतना को जहां भी लगाओ संसार में, विषयों में, तुम अपने लिए दुख को निमंत्रित कर रहे हो। मनसा वाचा कर्मणा कबीर सुमिरन सार। मनसा वाचा, मन से, वाणी से, कर्म से सदा गोविंद की याद, यही सूत्र है। कहते हैं संत गोरखनाथ, हंसे खेले न करे मन भंग। बहुत प्यारी बात कहते हैं। हमेशा प्रसन्न रहो, मन में क्षोभ पैदा मत होने दो, किसी दुख को निमंत्रित मत करो, किसी दुख से प्रभावित मत हो, सदा अकंप में जियो। ते निहचल सदा नाथ के संग। ऐसा जो अकंपित व्यक्ति होता है वही गोविंद के साथ होता है, वही गोविंद के सुमिरन में, गोविंद की समाधि में जा सकता है। अहनिश मन लय उन्मन रहे, बड़ी प्यारी बात कह रहे हैं गोरखनाथ। अहनिश मन लय उन्मन, रात दिन उन्मनी स्थिति में रहो, मन के पार जाओ और ध्यान ही तुम्हें मन के पार ले जाता है। तुम साकार से निराकार में चले जाओ, तुम साकार से निराकार में खिसक जाओ। इसको एक नए अंदाज में सुनो। तन सबका मिट जाता एक दिन, मन का मिटना आसान नहीं, मन मिट जाए तो फिर तन में आने जाने का काम नहीं। जिस दिन यह मन मिट जाता है, हरि वरमाला पहनाता है। अत उन्मन शरणम गच्छामि, भज ओशो शरणम गच्छामि। कहते हैं संत गोरखनाथ, गम की छाड़ अगम की कहे।
ये क्षण भंगुर से नाता तोड़ो। गम का अर्थ जो चला जाएगा, आज है कल मिट जाएगा। क्षण भंगुर को छोड़ो और जो शाश्वत तत्व है, जो परमात्मा है, जो अमृत तत्व है, जो सदा रहने वाला है, जो ओंकार है, उससे अपना नाता जोड़ो। छाड़े आशा रहे निराश, कहे ब्रह्मा हूं ताका दास। गोरखनाथ कहते हैं कि बाहर कोई भी आशा मत रखो, बाहर से सुख की आशा मत रखो, बाहर से निराश हो जाओ, बाहर से सो जाओ, चेतना को जरा भीतर मोड़ो और फिर देखो कैसे गोविंद से तुम्हारा जुड़ना होता है, कैसे गोविंद से तुम्हारा नाता जुड़ जाता है। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, चल हंसावा देश जहाँ तो रुपया बसे। और वह देश तुम्हारे भीतर है, तुम्हारे निराकार में, तुम्हारी अंतर्गुफा में है। लक्ष्मी वाघर झाड़ू देत है, शिव करते कोतवाली, ब्रह्मा वाके बने टहलुआ, विष्णु करे चरवाई। और वह जो अमर पद है, वहाँ ब्रह्मा भी तुम्हारा दास होता है, विष्णु भी तुम्हारा दास होता है। ब्रह्मा विष्णु महेश भी, आज ब्रह्मा और विष्णु महेश इसलिए हैं कि उस अगम देश में, उस उस भीतर के जो देश है तुम्हारा, तुम्हारा अपना देश, तुम्हारा अपना घर, जिसके लिए संतों ने गाया है, गिरह हमारा शून्य में अनहद में विश्राम, उसी की ओर इशारा कर रहे हैं संत गोरखनाथ। उस शून्य में प्रवेश करना यही सहज योग है। हरि ओम तत्सत।
Alles.